चिराग पास्वान ने चला एक ऐसा चाल जो बीजे पी इस वक्त मजबूत और बिपक्च हमेशा कमजोड देखा जा सकता है नमस्कार मैं नाम दीपक है और देखना सुरू कर चुके हैं आई टीटी निउस बात करेंगे नितिश कुमार पर क्यों डाला जा रहा है दबाओ की देदें वह स्तीफा और स्तीफे की मांग को लेकर के क्यों अटग है विपक्च शातिसात आज की बड़ी कवर बाचित होगी कि आब बकसर में किसानों को उपर लाठियां जो बरसाई गई अब किसान निता भी इस मामले में इन्वाल होते नजर आ है किसान निताओं ने भी इस पर दुख जताया और इसके साथ बताएंगे कि बिहार के अगले उत्रा अधिकारी तेजश्वी यादों के मुस्किलें क्या सचमुछ बढ़ेंगी क्या रोजगार के मुद्दे पर घेरने की परयास होगी या ठंड के मौशम में कड़कडाती ठंड के मौशम में बिहार का टंप्रेचर और गिरेगा शाठ सालों का ठंड का रेकॉर्ड ब्रेक हुआ जानने का प्रयास करेंगे कि अमीत साथ 2023 को ले करके राजनीतिक पारा को कैसे मजबूत करना चाहते हैं और इसके साथ ही आज की बड़ी खबरों में जानने का प्रयास करेंगे कि शुशील कुमार मोदी ने किस तरीके से अपने बाहों को मजबूत करते हुए अपने बेहतर कामों को बताने का प्रयास किया और बकसर में पहुँचकर किसानों के दुख पर आसुआ बहाए साथे साथ बात होगी आज ही बड़ी खबर के अंदर की मुलायम सिन यादो के जाने के बाद में अखलेश यादो समाले कुर्सी कहा सब कुछ ठीक ठाक चलेगा बिहार में क्या सब कुछ ठीक ठाक है शराबंदी वाले बयान पर क्या हो क्यों मचा बावाल करेंगे अबस्त बाचित होगी किस तरीके से इस वक्त जो है इंडियन वायल से लेकर के तमाम जो कमपनिया है वो अपनी कीमतों में इजाफा करने ही है और कैसे इन पर कीमत बढ़ती है इसके बारे में बिस्तार से बाचित होगी तो छोटी बड़ी सभी खबरों को बिस्तार से देखें उसे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर देज़ें। पद से भी हमेशा हमेशा के लिए चले जाएंगे। आप इतने शांती पुर्वा क्यों हैं। तो बीजेपी के अभी पक्ष में जा करके जुड़ जाते लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। कि कभी भी हमें बीजेपी के साथ रहना है। क्योंकि बीजेपी के समय एजलेंडा मज़बूत हो रहा है और बीजेपी के ताकते भी मजबूत हैं। ऐसे में बीजेपी के लिए ये रास्ता अगर हम खूल देते हैं बिहार का दौर। तो फिर हम सीएम पद जो है बहुत ही अराम से सभालेंगे तो दलीत समुदाय के अच्छे खासे भोट पैंक पर निगाहों को बनाने वाले चिराग पस्त्वान ने बिहार के राजनितिक में चुपके चोरी पिछले दरवाजुश याने के त्यारी शुरू की बड़ी खबर निकलकर तो यह है कि आज जहां नितीश कुमार के आलोचनाएं खूब हो रही है मननिय मुकमंत्री नितीश कुमार के आलोचनाएं क्यों हो रही है यह आपको भी पता है दर्शल नितीश कुमार एक ऐसे नेता है जिन्होंने कभी भी ये बातों को नहीं बताया कि उन्होंने बिहार का विकास कितना किया है उन्होंने हमेशा से यह बताने का प्रियास किया कि बिहार के लोगों के लिए हमने क्या किया है और साइद इसलिए बिहार के लोग भी उन्हें खूब पसंद करते हैं, खूब चाहते हैं, बिहार के लोग उन्हें अच्छे तरीके से चाहते हैं, कि बिहार में एक अच्छा development, एक अच्छी विकास, एक अच्छी नीती, जो नितीश कुमार कर सकते हैं, वो साइद और कोई नहीं कर सकता और इन्हीं सभी बायानों को ले करके इन्हीं सभी बातों को ले करके नितीश कुमार के अलुचनाएं भी खूब होती है माना ज़र आए कि मानिय मुकमंत्री नितिश कुमार जो है बिहार के बहतर विकास के लिए अपने सपनों को सजा करके जो आगे निकले हैं इस सपनों को पूरा करते हुए भी नज़र आएंगे खर आपका इस मुद्दो पर क्या कुछ कहना है हमें कॉमेंट बॉक्स में लिक कर ज़रूर बताएं बड़ी खबर तो यह है कि आज जब BACV बोट के परिक्षाएं होनी है तो परिक्षाओं से पहले जो है वो ठंड के कारण रोगों को काफी परशान होना पड़ रहा है लेकिन इतने ठंड में भी BACV बोट ने अपने नियमों में नहीं बदलाव किया अपने नियमों को यू ही टाइट रखा है कड़ा रखा है उन्होंने कहा है कि जो निया में वो नहीं बदलेंगे चपल जूता खोल करके आना है तो आना है इसलिए चपल जूता पहनना ये पोसिबल तो नहीं होगा साहब इसलिए चपल जुताओं को खोल करके आईए ये अच्छी चीज़ें होंगी आपके बड़ी ख़बर तो ये है कि पटना मेट्रो की शुरुआत के साथ नितीश कुमार से लेकर के 33 आदाव तक इसे जो है वो लूटने में लगेंगे कि कौन कितना बहाई-बहाई जीत लेता ह तो पटना मेट्रो की सुरुआत की शिले नियाश की तियारी कौन करेगा ये तो अभी लंबे वक्त बादत होगा क्योंकि पटना मेट्रो में भी काम चली रहा है लेकिन इसके पीछे तमाम जो चीज़ें नहीं जानते लो वह बताने की तियारी निताओं के द्वारा की जा वाली है लेकिन लोग सबा के चुनाओं में भी उसे अपनी आप की मजबूती करनी होगी और इसी लिए दो है वो चीजों को बदला जा रहा है खैर दोस्तों आपको फिर से बता देते हैं कि मिली एक जनकारी के अनुसार जो है वो अभी के अनुसार जो है प्रधानत्री श पहले आप सबार में जरूर जानने कि यातरियों को भारी परशानीओ से ना गुजरना पड़े जब भी वियातरा कर हैं तो आपको यह जनकारी अवश्य जरूर नी होनी चाहिए यातरा के दौरान जो है वो आपको परशानना होना पड़े इसलिए घरों से बाः निकलते जब आप यातर करने जा रहे हैं, तो उस वक्त जो है, आप यह जनकारी ले ले, कि आपकी ट्रेने कब और कहां से किस तरीके से गुजरने वाली है, यह आपके लिए भी बहतर होगा, और साथी साथ ठंड के मौश्रमों में आपके लिए शूटेबल हो सकता है, खाने पीने की तमाम चीज़े महंगी हो रही है, महंगी प्याज, टमाटर, लहसन, यह तमाम चीज़े महंगी हो रही है, लेकिन आज इन महंगाई के मुद्दों पर जहां ग्रेहनियों ने सरकार के प्रती बिरोद जताई, तो सरकार इन मुद्दों पर चूप चाप अपनी क कर रहे हैं अगर कुछ बोलेंगे तो फिर इस पर जो है निगेटिव बड़ी ख़बर तो यह है कि मिली एक रिपोर्ट के अनुसार जो है वो बिहार की युवा जो है रोजगार के मुद्दों पर मांग कर रहे हैं रोजगार उन्हें चाहिए पर रोजगार कौन देखा आख लेकिन इन बातों पर कदा भी किसी का ध्यान नहीं होता आखिर क्यों हमें भी समझनी क्यों शक्ता होनी साहिए खबर तो यह है कि थर्मर पावर प्लांट के लिए जो जमीने बखसर में ली गई थर्मर पावर प्लांट के सीओ पर लगा बड़ा रूप कहा कि थर्मर पावर प्लांट के सीओ नहीं जमीनों को हडप लिया और जमीनों को हडप करके यह दावा कर दिया कि किसानों ने थर्मर पावर प्लांट के अंदर घुस करके आग लगा दी खेर अब इस पर थर्मर पाउर प्लांट को कोट में बयान देना है थर्मर पाउर प्लांट कोट में इसकी जबाब देही देगा कि ये कौन से लोग थे जिन्हों ने इस तरीके की हरक्त को किया अभी तो कुछ कहपाना बड़ा मुस्किल है दोस्तो आईटी आजब आने जारा है आपको कि अगर आप एक बिजन्स की तलास में हैं तो बिजन्स करने वाले लोगों के लिए एक बहुत बड़ा अच्छा मौगा है दोस्तों बिजनेस की तलास में अगर आप हैं तो बिजनेस के लिए आपको सोलर पाउर प्लांट पर ध्यान देने के आउशकता है क्योंकि solar power plant अगर आप लगाते हैं तो आपको इस पर जो है अच्छा खासा मुनाफ़ा एक जीवन नहीं पर जीवन जीवन तक मिलने वाला है ऐसे में थर्मर पाल प्लांट को लगाना है तो इसके लिए सरकार भी अनुदान रासियों को दे रही है तो ध्यान देने क्या शुक्ता है आई पील क्या चड़ है कि सच्मुच फिर से कोरोना की भीट यह काय पाना बड़ा मुस्किल है क्यूंकि करोना अपने दोर में लगतार जारी है और देश में करोना की बढ़ती इस्तीतियां जो है वो लोगों को परिशान कर रही है माना चाहरा है कि कोरोना के धीरे धीरे जो नई वेरियंट है वो परशानी के कारण बन रही है लेकिन उसके बहुत भी अब आई पेल को कराने का शूर और ताल सरका देखा जा रहा है बेसिस याई में खैर चीजे जो है वो बदल रही है और ऐसे भी बदलने की कोशिश होगी इस पार के आई पेल में रोमान्स से लिए करके तमाम चीजे नजर आएंगी बने रिया फामार चांट आई टीटी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यबाद जय हिंद बन्यबाद